तो लीजिए सुनिए ममता कालिया जी द्वारा रचित उपन्यास दुक्खम सुक्खम का द्वितीय अध्याय। इसका प्रथम अध्याय का लिंक आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएगा। लिंक आपको आई बटन और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। विद्यार्थी जीवन के ग्रहणशील वर्षों में कवि मोहन के मन मस्तिष्क पर दो प्राध्यापकों के विचारों का सर्वाधिक प्रभाव पड़ा था। एक थे डॉक्टर राजेंद्र और दूसरे प्रोफेसर हार्ट। हिंदी और अंग्रेजी साहित्य के दो महारथी एक दूसरे के विलोम भी थे। पढ़ाने के साथ साथ राजेंद्र जी मीमांसा नामक लघु पत्रिका भी निकालते थे, जिसमें बड़े बड़े रचनाकार अपना नाम छपा देखकर गर्व अनुभव करते। खाली समय में कवि आगरा प्रेस जाकर मीमांसा के प्रूफ पढ़ता। इससे राजेंद्र जी की सहायता हो जाती और कवि को दिग्गजों की रचनाएं भी पढ़ने को मिल जाती। शायद उनमें कवि पिता रूप की आदर्श छवि ढूंढता रहता। वे जब हवा में मुट्ठी तान कर कहते, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, पचासों छात्र उनके साथ साथ जयघोष करते। स्वाधीनता के लिए वे सशस्त्र क्रांति जरूरी मानते। प्रोफेसर हार्ट का मानना था कि छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए। वे कहते, हर आदमी को 20 साल का होते होते 20 किताबें चुन लेनी चाहिए जिनके सहारे वह अपना आगामी जीवन बिता ले। वे कहते, शेक्सपियर पढ़ो तो तुम पाओगे समस्त जीवन तुम्हारे आगे प्रस्तुत है। कौन सा ऐसा भाव है जो उसने व्यक्त नहीं किया? प्रेम, पराक्रम, प्रतिशोध की प्रकाष्ठा, ईर्ष्या, घृणा, पश्चाताप के आरोह अवरोह सब उसके नाटकों में व्यक्त हुए। किताबें जीवन से ज़्यादा सच के निकट होती हैं। निजी जीवन की समस्याओं से घबराकर कवि मोहन किताबों की शरण में जाता और प्रायः यह पलायन अमूल्य सिद्ध होता। कभी रातों में गर्मी या मच्छर या दोनों कारणों से जब नींद उड़ जाती, ऐसे में अब तक के साल उसकी आंखों के चलचित्र की तरह घूम जाते। पत्नी का जीवन उसके साथ अनजाने ही नत्थी हो गया है। जब वह पहले पहल कविता कहानी रचने को हुआ, उसकी आदत थी वजीफे के पैसे मिलते ही वह दो रजिस्टर खरीदता और उनके ऊपर साफ हरफों में लिख देता, कवि मोहन की कविताएं, कवि मोहन की कहानियाँ। पिछले रजिस्टर महीने भर में भर जाते। यूं उसके पास अलग कमरा नहीं था, पर माँ का कमरा उसे अपनी कृतियाँ सहेज कर रखने के लिए सही लगता। वह सभी रजिस्टर वहाँ एक आले में रख देता और एक बार पिताजी दुकान से उठकर अंदर आए। उन्हें पुड़िया बांधने के लिए कागज कम पड़ रहा था। पुराने अखबार वैसे ही नहीं बचते थे। सवेरे दुकान खुलने के वक्त ही कल का अखबार काम में आ जाता। तभी उन्हें माँ के कमरे में आले में रखे रजिस्टर दिखे। वे शिक्षित थे पर दीक्षित नहीं। उन्होंने उलट पलट कर रजिस्टर देखे। यह तो पता चल गया कि बेटे ने उनमें कुछ लिख रखा है, पर क्या लिख रखा है यह देखने लायक धैर्य उनमें नहीं था। ये लंबी कॉपियां पूरी भरी हुई हैं, बस उन्होंने यही देखा।
करीब घंटे भर बाद जब कवि मोहन लौटा, आला खाली था। माँ के इशारा करने पर वह सीधे दुकान में पहुंचा। उस समय पिता उसके रजिस्टर के पन्ने फाड़ उनमें जीरे और हल्दी की पुड़िया बांधकर एक ग्राहक को दे रहे थे। कवि उबल पड़ा, दादाजी जे तुम क्या कर रहे हो? जे मेरी कविताएं हैं। सब भरी भई हैं, पिता ने कहा, पर फेंकने के लिए तो नहीं है। कवि ने उनके घुटने के नीचे से कांपियां खींच ली। पिता ने आगने आंखों से उसे घूरा, पर तब तक अगला ग्राहक आ गया था। कवि पैर पटकता हुआ अंदर चला गया। रात में दुकान बढ़ाकर जब वे कमरे में हाथ पैर धोकर आए, पत्नी से बोले, जब कभी तुमने बहुत मुंहजोर बनाया है, इतना सिर पर धरना ठीक ना आई। पत्नी ने अभी अभी मुंह में पान का बीड़ा डाला था। वह बोलकर अपना सुख नष्ट नहीं करना चाहती थी। पिता को तेज गुस्सा आया, मैं बावला हूं जो बके जा रहा हूं। छोरा कवित कवित पे कविता लिखे ही जा रहा है, कागज काले कर रहा है, तो मैं या की सुध है ना ही। हम्म, याई दिना के लिए इसकी पढ़ाई लिखाई की फीस भरे थी। दसवीं में जब कवि मोहन का अव्वल दर्जा आया, माँ ने ही उसके आगे पढ़ाने का समर्थन किया था। पिता उसे कॉलेज भेजने के हक में कतई नहीं थे। उनका इरादा था कि दसवीं पास वणिक पुत्र दुकान में बराबर का हाथ बढ़ाए। नतीजा निकलने के अगले ही दिन उन्होंने कहा, कवि अब दुकानदारी तुम संभारो, हम तो बहुत थक गए। कवि की चेतना को भयंकर झटका लगा। सुबह से लेटे लेटे वह बीए एमए और प्रोफेसरी के सपने ले रहा था। पिता भी कोई अनपढ़ नहीं थे। दसवीं उन्होंने भी पास कर रखी थी। एक पल सन्न पिता की ओर देख उसने दृढ़ता से कहा, दादाजी अभी मैं दुकान पर नहीं बैठूंगा, आगे पढ़ूंगा। अच्छा, और जे पढ़ाई का खर्चा कौन देगा, तेरा बाप? अब तक जैसे रो रो कर आप, आपने मेरी फीस दी, वह मुझे ठीक नहीं लगता। खुशी खुशी दे तो ठीक, वरना मैं खुद का इंतजाम कर लूंगा। ससुरा बाप के आगे पूंछ फटकार रहा है। दसवीं पास करके जे हाल है, बीए हो गया तो कौन हाल करेगा? मैं कहे देता हूँ कोई का जरूरत नहीं कॉलेज जाने की। बाट तराजू संभारो और होश में रहो। दादाजी मैंने बुरा तोलने के लिए हाई स्कूल नहीं किया, मुझे आगे पढ़ना है। पिता ने उठकर दो धौल उसकी पीठ पर लगा दिए। कवि मोहन का पढ़ाई का इरादा और पक्का हो गया। माँ उसे बचाने लगी, पर कवि मोहन बाहाँ छुड़ाता हुआ जीना चढ़ गया। गुस्से और असंतोष का गुबार ऊपर के कमरे में जाकर आंसुओं की शक्ल में निकला। उसे लग रहा था पिता के रूप में घर में कोई राक्षस रहता है। एक तो उसकी कविताओं की कॉपियां फाड़ दी, ऊपर से पीट दिया। उसके जो दोस्त रद्दी नंबरों से पास हुए, उन्होंने भी घर से मिठाई और शाबाशी पाई, और वह प्रथम श्रेणी लाकर भी सराहना से वंचित रहा। मिठाई तो दूर, दो बताशे भी नसीब नहीं हुए। माँ पर भी उसे गुस्सा है, वह क्यों नहीं समझाती पिताजी को।
मुंह अंधेरे माँ ने अमूमन आवाज लगाई, कभी ओ कभी उठ दूध लेकर आ। गली के ढाल पर किसना घोसी सुबह पाँच बजे गाय धोता था। पीतल का कलाईदार डोल लेकर दूध लाना कवि मोहन का ही काम था। जब दो आवाज पर भी कोई आहट नहीं हुई तो माँ ने उसकी चारपाई के पास जाकर उसे झकझोरना चाहा। उसके हाथ में कवि की खाली कमीज आ गई। वह इसलिए उतारकर धर गया था कि घर वालों को पता चल जाए कि वह वाकई घर छोड़ गया है। माँ घबराई हुई पति के पास आई। वे सोए हुए तो नहीं थे पर अलसा रहे थे। गजब हो गए हो, कभी भाग गए हो जने। अभी दिन पूरी तरह नहीं उगा था। अंधेरा अपनी आखिरी चौखट पर खड़ा था। पति ने लालटेन जलाकर घर भर में ढूंढना शुरू किया। एक क्षण वे लालटेन लिए आंगन में हदबुद्धि से इधर उधर ताकते रहे। फिर हड़बड़ाकर चाबी लगाकर दुकान का पिछला द्वार खोला। बरामदे के पास वाले कमरे में दुकान थी। उन्होंने गल्ला गिनकर देखा, रुपए पूरे थे। पिछली रात जब दुकान बढ़ाई थी तब भी उतने ही थे। वे कुछ आश्वस्त हुए। कवि की माँ घबराई हुई ऊपर की मंजिलें देखकर डगमगाती हुई जीना उतर रही थी। थक गई तो जीने में ही बैठ गई। पति ने जीने में मुंह करके कहा, फिक्र ना करो कवि की माँ, ससुरा दो दिनों में वापस आ जाएगा, रुपया धेला सब ठीक है। माँ ने जीने की सीढ़ी पर ही अपना सिर कूट डाला। भाड़ में जाए तुम्हारा रुपया पैसा, मेरा पला पलाया छोरा चला गए हो, तुम अभी अंटी ही टटोल रहे हो, ना तुम उसकी कापियां फाड़ते ना मेरा कभी घर छोड़कर भागता। लाला नत्थीमल कुछ देर पत्नी की तरफ देखते रहे। उन्होंने लालटेन खट से जमीन पर रख दी और वहीं बैठ गए। वे पिछले दिन की घटना याद करने लगे। उन्होंने यही तो कहा था कि छोरा दुकान पर बैठे, इतनी सी बात पे कभी को मिर्चें लग गई। ठीक है, अव्वल आया, उन्होंने सिरहाया नहीं, पर वह ससुरा उनसे कौन रिश्ता रखता है। कभी नहीं कहता दादा दादाजी तुम नेक आराम कर लो, मैं काम देख लूंगा। स्कूल से आकर लौंडे लपाड़ों में घूमना, कविताई करना या के सिवा और कौन सा काम हो। इतना ज़्यादा तो उन्होंने डांटा भी नहीं था, ना उन्होंने हाथ उठाया। पर की साल जब उसने कल्लो कहारिन को एक पसेरी चावल उधार दिया था, तब उन्होंने उसकी मार कुटाई भी नहीं कर दी थी। कवि मोहन तब क्यों नहीं भागा, अब क्यों भागा? वे कहाँ गलत है उनकी समझ में नहीं आ रहा था। उनका ख्याल था कि दिन भर दुकान पर खटने के बाद हिसाब भी नहीं मिलाया तो क्या खाक कमाया। यह बात और है कि वे हर घंटे पर हिसाब मिलाया करते। व्यापार की ये वणिक बारीकियां उन्होंने अपने पिता और उन उनके पिता ने अपने पिता से सीखी थी। इस बात पर तीनों पीढ़ियां सहमत थीं कि उधार मोहब्बत की कैंची है। इस सिद्धांत का खुला उल्लंघन कवि ने किया जब उन्होंने उसे दोपहर में घंटे दो घंटे जबरन दुकान पर बैठाया। ग्वाल टोले के छोटे छोटे बच्चे दो पैसे चार पैसे का मिर्च मसाला खरीदने आते थे। भोले भोले बच्चों का ध्यान ना बाट पर न तराजू पर। चुटकी चुटकी सौदा कम देने पर उनसे माफ़ी मुनाफा कमाया जा सकता था, पर कवि इन्हीं बच्चों को ज्यादा सौदा दे देता। बच्चों से बोलना, चुहल करना उसे अच्छा लगता। वे कई बार टोली से में आते, सौदा लेते और चलने से पहले नन्हे नन्हे हाथ पसार कर कहते, राजा भैया टूंगा। और कभी रत्ती रत्ती गुड़ सबकी हथेली पर रख देता और देर तक उन बच्चों का आह्लाद देखता रहता। गुड़ की डली मुंह में रख वे लुढ़क पुड़क कर घर की ओर भाग जाते। उन्हें देख कवि मोहन को अक्सर सुभद्रा कुमारी चौहान की मेरा बचपन कविता याद आती। पिता को जब इस कार्रवाई की भनक मिली, उन्होंने अंदर ही अंदर बड़ी तिलमिलाहट हुई। दोपहर की यही दो घंटे उनके आराम के थे और इस तरह तो बेटा दुकान लुटा देगा। फिर भी कवि से बकझक करने की बजाय उन्होंने गुड़ का तसला दुकान से उठाकर गोदाम में बंद कर दिया। लेकिन लेकिन कवि ने अगले ही दिन नया रास्ता खोज लिया। अब वह बच्चों को गुड़ की बजाय काले नमक की डली बांटने लगा। बच्चों की उमंग में कोई कमी नहीं आई। वे ज़्यादा खुश हुए क्योंकि नमक की डली गुड़ की डली से ज़्यादा देर मुंह में बनी रहती। गुड़ महीनों कोठरी में बंद पड़ा रहा। एक दिन ग्राहक के आने पर पिता ने देखा कि तसले में पड़ा सारा गुड़ गोबर बन चुका है। उन्हें अफसोस हुआ या नहीं, यह कवि पर स्पष्ट नहीं हो पाया। गुस्से से बलबलाते हुए उन्होंने सारा गुड़ किशन घोसी की नई बियाई भैंस के आगे डलवा दिया। बहुत सोचने पर पिता के व्यक्तित्व के कई विकार कवि के आगे उजागर होने लगते। वह साकेत की पंक्ति माता न कुमाता पुत्र कुपुत्र भले ही को बदल कर मन ही मन क्या उठता, माता न कुमाता पितृ कुपित्र भले ही। यह एक ऐसा रिश्ता है जिसे दोनों एक दूसरे के कु मानते थे। कवि मोहन को हैरानी होती कि पिता ने अपनी समस्त प्रतिभा और तीक्ष्ण बुद्धि महज नफा नुकसान की जांच तौल में खपा दी। उनकी मुश्किल यह थी कि वे किसी दिन चाहे सौ कमा ले चाहे दो सौ, उन्हें अपनी इकन्नी अधन्नी नहीं भूलती। किसी ग्राहक ने अगर उन्हें एक अधन्ने से दबा लिया तो वह उन्हें वह अधन्ना कचोटता रहता। ऐसे दिन वह घर भर में बिफरे घूमते, बिना बात पत्नी या बेटी को फटकार लगा देते, ये नल का पानी क्यों बहा रही हो, क्या मुफ्त आता है? उन्हें लगता सारी दुनिया उन्हें लूटने पर आमादा है। वे कर्कश और कटखन्ने हो जाते। जितनी देर वे घर में होते सब एक तनाव में जीते। जहां इसी मथुरा में मोटी तोंद वाले हंसमुख थुलथुल चौबे बसते थे, लाला नत्थीमल शैतीर की तरह लंबे दुबले क्या लगभग सूखे हुए लगते। ऐसा लगता जैसे कृष्ण ने जीवन का मर्म उन्हें यही समझा है कि अपनों से युद्ध करना तेरे लिए सब प्रकार से श्रेयस्कर है, मरकर तू स्वर्ग को प्रस्थान करेगा, जीते जी पृथ्वी को भोगेगा, इसलिए युद्ध के लिए दृढ़ निश्चय होकर खड़ा हो। संसार में ऐसे लोग बहुत कम होंगे जो भोजन के समय कलह करते हो, खासकर जिसके कारण चूल्हा जलता है। पर लाला नत्थीमल को भोजन के समय भी चैन नहीं था।
उनके परिवार का नियम था कि दोपहर में सब बारी बारी से रसोई में पट्टे पर बैठकर खाना खाते। माँ चौके में चूल्हे की आग पर बड़ी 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 करारी रोटी सेकती और थाली में डालती जाती। पहली दूसरी रोटी तक तो भोजन का कार्यक्रम शांतिपूर्वक चलता। तीसरी रोटी से पिता मीन मेख निकालना शुरू कर देते। रोटी देखकर कहते, जे ठंडी आज की दिखे है। माँ चूल्हे में आग तेज कर देती और अगली रोटी बढ़िया फूलती। वे उनकी थाली में रोटी रखती कि वे झल्ला पड़ते। देखा हाथ पे डाली, मेरा हाथ भुरस गया। माँ कहती, कहाँ बुरसा छुआ भर है। बुरा सा मुंह बनाकर वे रोटी का कौर मुंह में डालते, तेज आंच की है। किसी दिन यह सब घटित ना होता, फिर भी उनका भोजन बिगड़ जाता। रोटी का पहला कौर मुंह में डालते ही कहते, ऐसो लगे है इस बार चूने में मुस्की लैंड पिस गई है। माँ उत्तेजित हो जाती, कनक का एक एक दाना मैंने भगोने मोती की तरह बीना था, लैंड कहाँ से आ गई? पिता कहते, सैकड़ों बोरे अनाज पड़ा है, मूस और लैंड की कौन कमी है। माँ हाथ जोड़ देती, अच्छा अच्छा, और उनका खाना खराब मत ही करो है, जे कहो तो मैं भूख ना आए हैं। पिता मान जाते, मार सुबह से खट्टी डकारें आ रही हैं, ऐसा करो नींबू के ऊपर नून काली मिर्च खदका के मोए दे दो। रात की बिवाली संझा को ही बनाकर चौके में रख दी जाती। दुकान बढ़ाने तक पिता इतने थक जाते कि सीधे खड़े भी ना हो पाते, बैठे बैठे घुटने अकड़ जाते। बाजार में उनकी अच्छी साख थी। कड़वी जीवा और कसेले स्वभाव के बावजूद मंडी के अड़ातियों में उन्होंने कैड़े की बात कहने की ख्याति अर्जित की थी। उनके रुपये पर विक्टोरिया के सिक्के जितना मंडी में एतबार था। दिए हुए कौल से वे कभी न हटते। इन्हीं वजहों से उन्हें गल्ला व्यापार समिति का सदस्य चुना गया था। अग्रवाल पाठशाला की प्रबंध समिति में वे पाँच साल शामिल रहे। वे जानते थे कि परिवार के नेतृत्व में वे कुछ ज़्यादा कठोर हो जाते हैं, पर उस दौर में सभी घरों के बच्चों के लिए ऐसा ही माहौल था। बच्चों को चूमना, पुचकारना, बेटा बेटा कहकर चिपटाना बेशर्मी समझी जाती। मान्यता तो यह थी कि लाड़ प्यार से बच्चे बिगड़ जाते हैं। सभी अपने बच्चों से, विशेषकर लड़कों से सख्ती से पेश आते और कभी अनुशासन की वलगा ढीली ना होने देते। इसी अनुशासन के तहत उन्होंने तब कार्रवाई की जब उनकी पत्नी ने उस दिन सगर्व घोषणा की, अब तो मेरा भी कमाऊ पूत हो गया, उसे एक नहीं दो दो नौकरियां मिल गई। पिता ने कहा, उसे का थिएटर में नौकरी मिल गई या सर्कस में, बड़ी आई कमाऊ पूत की माँ। कवि ने माँ को वहां से हटाने की कोशिश की, मत तुम क्यों उलझती हो इनसे। बाद में पिता को पता चला कि स्कूल के टीचर आलोक निगम ने कवि को आश्वासन दिया है कि अपनी दो एक ट्यूशन उसे सौंप देंगे। पिता को मन ही मन अच्छा लगा। उन्हें यह पसंद नहीं था कि कवि दो घंटे कॉलेज जाकर बाकी बाईस घंटे घूमने फिरने और कविताई में बिता दे। अब वे असली बात पर आए, दो ट्यूशन से क्या मिलेगा?
मन ही मन फूलते हुए माँ बोली, तीस चालीस से कम का होंगे। तेरी फीस जाएगी नौ रुपये, बाकी के इक्कीस का करोगी, अपनी माँ को दे देना, तेरी खुराकी जमा कर लेगी। कवि मोहन का चेहरा अपमान से तमतमा गया। अपने ही घर में मुझे खुराकी देनी होगी? आपने बच्चों से भी तिजारत शुरू कर दी? पिता उसकी मन स्थिति से बेखबर खाने की पूर्व तैयारी के अंतर्गत शौच के लिए चल दिए। माँ ने कहा, चल कवि खाना खा ले। कवि झुंझलाया, मेरा मन तो जहर खाने का हो रहा है, तुम्हें खाने की पड़ी है जीजी। माँ पास आकर उसे पुचकारने लगी, तो ही मरी सौ जो ऐसे बोल बोली। इनकी आदत तो शुरू से ही ऐसी है। जब तू छोटा था तीन साल का, तब तुझे गर्दन तोड़ बुखार हुआ था। सारी सारी रात तेरा हेकरा चलता था और एक ये थे कि डागर बुलाकर नहीं देते थे। ये कहते मर्ज और कर्ज समय काटकर पूरे हवे हैं। तेरी बहनें बड़ी तड़पती थी तुझे देख के। कवि को माँ पर भी क्रोध है, यह उनका खास अंदाज था। दिलासा देने के साथ साथ वे आग में पलीता भी लगाती जाती। पिता की पीठ पीछे उनकी ज्यादतियां बरताती रहती, मुंह ही मुंह बड़बड़ाती, लेकिन बच्चों के भड़काने पर कभी भी सामने से टक्कर न लेती। शायद वे उनके क्रोधी स्वभाव को बेहतर जानती थी। कभी जब उनमें ज़्यादा बगावत के बीज डालता तो वे कहती, जाए गांव में रहना है तो हाँ जी हाँ जी तो कहना। बारह बजे तक घर में सोता पड़ गया। असंतोष और आक्रोश से खलबलाते कवि मोहन की आंखों से नींद कोसों दूर थी। इच्छा तो उसकी थी कि पिता को रौंदता हुआ उनकी आंखों के सामने घर छोड़कर भाग जाए, पर वह माँ को दुख नहीं देना चाहता था। उसके सामने यह भी स्पष्ट नहीं हो रहा था कि वह कुछ दिनों के लिए घर छोड़े या हमेशा के लिए। उसका एक मन हो रहा था कि वह घर त्याग दे, पर माँ से किसी तरह मिलता रहे। उससे तीन साल छोटी भग्गों को भी सातवीं के बाद फीस की किचकिच के कारण घर बैठना पड़ा था। कभी उसे अपनी पुरानी किताबों से अभ्यास कराता रहता, पर उसका मन अब पढ़ाई से हट रहा था। पिता हर बच्चे की जिजीविषा खत्म कर उसका जड़ संस्करण तैयार कर रहे थे। अपनी बची कुची किताब कापी और कविता के कागज बटोर कर कवि धीरे धीरे घर से निकल गया। बाहर की हवा का सिर माथे पर स्पर्श भला लगा। होली दरवाजे पर दो एक पान वाले थके हाथों से दुकान बढ़ा रहे थे। दिन की चहल पहल से महरूम बाजार बहुत चौड़ा और सुनसान लग रहा था, जैसे कर्फ्यू लगा हुआ। एक दो रिक्शे आखिरी शो की सवारियां लिए हुए गुजर गए। गुस्से में कवि घर से तो निकल आया। सवाल यह था कि आधी रात को जाए कहाँ। यूं तो उसके दोस्त बहुत थे, पर इस समय किसी का दरवाजा खटखटाने का कोई मतलब नहीं था। चलते चलते वह स्टेशन पहुंच गया। यहाँ लोग अभी भी जगे हुए थे। लोग स्टेशन से आ भी रहे थे और जा भी रहे थे। कवि को बड़ी राहत महसूस हुई। प्लेटफॉर्म नंबर एक की बेंच पर बैठ वहां की पीली रोशनी में उसने एक बार अपनी कॉपियां उलट पुलट कर देखी, फिर उन्हीं की टेक लगाकर लेट गया।
उसे लगा घर उसके संघर्ष बढ़ा रहा है और उसकी रचनात्मक ऊर्जा खत्म कर रहा है। उसके दोस्त और अपरिचित उसकी अपेक्षा कम प्रतिभावान थे, पर उससे ज़्यादा अच्छा जीवन जी रहे थे। मित्र घरों में परिवार के लोग एक साथ बैठकर प्रेम से बातें करते, रेडियो सुनते, इकट्ठे भोजन करते और कभी-कभी घूमने भी जाते। उसके अपने घर में जैसे ही वे इकट्ठे बैठते, किसी न किसी प्रसंग पर बहस छिड़ जाती और पिता के व्यक्तित्व का विस्फोटक तत्व बाहर निकलकर फट पड़ता। इसमें संदेह नहीं कि वे अटक लड़ाई में निष्पात थे। पत्नी और बच्चों की इच्छा का सम्मान करना वे एकदम गैर जरूरी समझते। तभी तो उन्होंने कवि से बिना सलाह लिए उसका रिश्ता आगरे के एक परिवार में कर डाला। इस कार्रवाई की खबर कवि को देने की उन्होंने कोई जरूरत नहीं समझी। यह बुजुर्गों का मामला था। सगुन में आगरे वालों ने ग्यारह सौ रुपये, ग्यारह सेर लड्डू, दो सेर बादाम, चार आने भर की अंगूठी, कपड़े और कन, एक कनस्तर घी दिया। कवि के पिता इस श्री गणेश से काफी संतुष्ट हुए। उन्होंने सारी बात पहले साफ कर ली थी कि लड़का अभी पढ़ रहा है, पढ़ाई पूरी कर लेगा तभी ब्याह होगा। तब तक उसकी पढ़ाई का खर्च, गर्मी सर्दी के कपड़े, बिस्तर सबका इंतजाम लड़की वाले करेंगे। आगरा वालों को इस कीमत पर भी कोई ऐतराज ना था। जिस समय समधियों में शर्तों का आदान प्रदान हो रहा था, संभावित दूल्हा शिवताल पर घूमता हुआ अपनी आगामी कविता की फड़कती हुई पहली पंक्ति सोच रहा था और संभावित दुल्हन अपने छोटे भाई की फटी निक्कर में थिगली लगा रही थी। उसके लिए कवि की मां ने मेहंदी, आलता, पायल, काजल, टिकुली, स्नो पाउडर के अलावा एक साड़ी, जंपर, सोने की जंजीर और लड्डू भेजे थे। उनकी हार्दिक इच्छा थी कि घर में बहू आकर काम का संभाले। उनका शरीर दिन ब दिन थक रहा था और घर की जिम्मेदारियां निरंतर जालिम होती जा रही थी। दोनों बेटियां मदद करती, लेकिन उनके साथ सिर खपाई बहुत करनी पड़ती। बहू को लेकर उनके बहुत से अरमान थे कि वह रोज उनके पैर दबाएगी, कंघी करेगी, चूल्हा चौका संभालेगी और उन्हें पूर्ण विश्राम देगी। कवि को जब माँ से पता चला कि पिता उसका रिश्ता तय कर रहे हैं तो वह एकदम बरस पड़ा। दादाजी का दिमाग फिर गया लगता है, मैं अभी पढ़ रहा हूँ, मर तो नहीं गया हूँ, इनकी गाड़ी छूटी जा रही है। मेरी शादी और मुझे से कोई सलाह खबर नहीं, मुझे नहीं करनी ऐसा कोई संबंध। उसके इस विद्रोह पर कोई विशेष ध्यान नहीं दिया गया। इसे लज्जाजनित प्रतिक्रिया का ही हिस्सा मान लिया मान लिया गया। इश, आक्रोश और असंतोष कवि के अंदर प्रतिपल खलबलाने लगे। वह साहित्य का विद्यार्थी था। कॉलेज लाइब्रेरी में घंटों बैठ उसने न सिर्फ प्रेमचंद और निराला बल्कि गोर्की और टॉल्स्टॉय भी पढ़ा था। साहित्य के प्रोफेसर उसे पसंद करते थे।
अक्सर अपने नाम से इशू करवाकर उसे पुस्तकें पढ़ने को देते। अपने जीवन की जो तस्वीर उसने कल्पना में बना रखी थी, उसमें ना पिता के व्यापारी विचारों की गुंजाइश थी और ना ही माँ की भिन्न भिन्न निरीहता की। वह एक शिल्पी की तरह अपनी जिंदगी स्वयं बनाना चाहता था। वह अपने प्रोफेसर को सुबह दस बजे पुस्तकों व छात्रों से घिरे देखता और सोचता, उसे यही बनना है, बस यही असल सार्थक और सही रास्ता है, बाकी सब तो भटकाव है। घर और कॉलेज के माहौल में कोई तालमेल ना था। उसके पिता सुबह उठते ही बोरों से घिरी दुकान में जम जाते और उसकी माँ मुंह अंधेरे जाकर कूलते कर्राते घर का चौका बासन करती। शुरू में उसकी अंग्रेजी के अंग्रेज प्रोफेसर ई एम हार्ट उससे कटे कटे रहते। इसकी वजह थी कि कवि मोहन ना तो रूप रंग और ना अपने कपड़ों से किसी को प्रभावित कर पाता। अक्सर वह कुर्ता पजामा पहनकर कॉलेज जाता और कभी कभी धोती कुर्ता भी पहनता, जबकि अंग्रेजी पढ़ने वाले अन्य शौकीन लड़के बाकायदा पैंट कमीज पहना करते। लेकिन जब प्रोफेसर हार्ट ने कवि का ट्यूटोरियल वर्क देखा तो वे उसकी समझ के कायल हो गए। उसका सोचने का ढंग नितांत मौलिक था। किसी भी विषय पर वह इतना अधिक पढ़ डालता कि जब वह उस पर लिखने बैठता तो उसका लेख छात्र के नहीं, शिक्षक के स्तर का होता। यही वजह थी कि वह बीए में बड़ी आसानी से सर्वाधिक अंकों से उत्तीर्ण हुआ और वीवी की योग्यता सूची में द्वितीय स्थान पर रहा। अब उसे आगे पढ़ने की लगन थी, बस एक ही बाधा थी। पिता ने घर में फरमान जारी कर दिया कि गर्मी में शादी होगी और जरूर होगी। कवि ने कहा उसे आगरा जाकर एमए करना है। पिता ने डपटा, मैंने कॉल दे रखा है, उसका क्या होगा? पहले ब्याह कराओ, उसके बाद जाओ जहन्नुम में, चाहे जहाँ जाना हो जाओ। कवि, जिस लड़की को मैंने ना देखा ना भाला, उससे कैसे बन सकता हूँ? मैंने तो देखा है तेरा देखना क्या चीज होती है। सुन लो अपने सपूत की बातें। माँ फौरन सारंगी की तरह पिता की संगत करने लगी। अरे कवि, जियो मिट्टी पलीत करवा रहे हो, मेरी और अपनी हामी भर दे, फिर जहां तेरी मर्जी हो चला जाइए। लड़की का क्या है, दो रोटी खाए के मेरे पास पड़ी रहेगी। कवि स्तंभित रह गया। शादी को लेकर माता पिता के विचार ऐसे भी हो सकते हैं, उसने कभी नहीं सोचा था। कहाँ वह सोच रहा था कि जीवन में कदम से कदम मिलकर चलने वाली कोई कॉमरेड ढूंढेगा जो उसके सुख दुख की बराबर की हिस्सेदार होगी। कहाँ उसका परिवार हाथ में मोटे रस्से का फंदा लिए उसकी गर्दन के सामने खड़ा था। उसे असहमत देख पिता का पारा लगातार चढ़ रहा था। ससुरे, लड़की वाले अब तक तेरे नाम पर कितनी लागत लगा चुके हैं पता भी है? बस मुंह उठाकर ना ही कर दी। मैं क्या जानूं, मैंने तो एक पाई ना मांगी थी, आप मेरे नाम से उन्हें लूटते रहे तो मैं क्या करूं? पिता तैश में आकर उसे मारने लग लपके माँ बीच में आ गई। उन्हीं को दो हाथ पड़ गए। कवि ने हिकारत से उनकी तरफ देखा और घर से बाहर चला गया।
उस दिन कवि मोहन घंटों शिवताल पर भटकता रहा। उसका मन हो रहा था हमेशा के लिए घर छोड़कर भाग जाए। उसकी पूरी चेतना ऐसे रिश्ते से विद्रोह करने लगी थी। पढ़ाई भी अब उसे निरर्थक लगने लगी। शिवताल पर अंधेरा चुकाया, चारों तरफ मेंढकों के टर्राने की आवाज आ रही थी। ताल के आसपास बालू एकदम ठंडी और नम थी। कवि ने नम बालू में अपने पैर धसाते हुए सोचा कि इससे तो अच्छा है कि मैं बाबा जी ही बन जाऊं। बबूत अपने बदन पर लपेट हाथ में चिमटा ले लूं और पहुंच जाऊं इन्हीं के दरवाजे पर और बोलूं अलख निरंजन, फिर देखूं किसकी शादी करते हैं, किसे दुकान पर बैठाते हैं। साधु सन्यासी को गृहस्थी से क्या काम, बैरागी भी जीवन, ना आज की चिंता ना कल की आस। तीन ईंट जोड़ ली, चूल्हा जला, दाल चावल नमक हांडी में छोड़ा, खाना तैयार। क्या रखा है दुनिया में। ताल के किनारे पत्थर पर सिर रखकर कवि कब सो गया उसे पता ही नहीं चला। सवेरे उसकी आंख खुली जब सिर के ऊपर गूलर के पेड़ पर चिड़ियों के झुंड चहचहाकर शोर मचाने लगे। पहली बार सही अर्थ में उसने पौ फटती देखी। यह भी देखा कि ताल का पानी कैसे रंग बदलता है। कुछ देर पहले का मटमेला जल सुबह होने पर नीला हो आया। सबसे पहले माँ का ख्याल आया। जीजी माँ की असहायता और अनभिज्ञता दोनों से तकलीफ देती थी, पर उसे हर वक्त यह ख्याल भी रहता कि वह अपने किसी कृत्य से उनके दुखों में वृद्धि ना करे। लड़कपन में उसने बरसों माँ को चक्की चलाते और चरखा चलाते देखा था, बल्कि सवेरे उसकी आंख चक्की की घूंघू से ही उचटती। कवि को लगता यह घर एक बहुत भारी पत्थर का पाट है जिसे माँ युगों युगों से इसी तरह घुमा रही है। कवि को लगता माँ चक्की नहीं पीस रही, उल्टे चक्की माँ को पीस रही है, माँ पिस रही है। कभी कभी वह साथ लगकर दो चार हाथ चला देता तो माँ की आंखें चमक उठती। अरे कैसी हल्की हो गई है ये, अब मैं चला लूंगी, तू छोड़ दे, पड़ने वाले हाथ है तेरे, दुख जाएंगे। जब तक बेटों के ब्याह नहीं होते वे माँ को संसार की सबसे आदर्श स्त्री मानते हैं। कवि की मानसिकता भी यही थी। उसे लगता कि पिता अत्याचारी है और माँ निरीह। पिता जुल्म करते हैं, माँ सहती है। माँ का पक्ष लेने पर वह कितनी ही बार पिता से पिटा। इसलिए जब माँ ने उससे गिड़गिड़ाकर कहा, एक अभी तू ब्याह को हामी भर दे, नहीं यह जुल्म मुझे खोद के गाड़ देगा। कवि मोहन के सामने हाँ करने के सिवा कोई चारा ही नहीं बचा। वह समय गांधी जी के आदर्शों का भी समय था। मथुरा के नौजवानों में गांधीवादी विचारों का गहरा आदर था। देश की आज़ादी के लिए मर मिटने का एक सीधा साधा नक्शा जो हर एक की समझ में आता, खादी पहनो, ब्रह्मचर्य से रहो, नमक बनाओ, सरकारी नौकरियों का बहिष्कार करो। कवि के अंदर ये सभी आदर्श हिलोरे लेते। उसने एमए अंग्रेजी में प्रवेश ले रखा था। यह बात उसके अंदर एक अपराध बोध पैदा करती, जिनसे लड़ना है उन्हीं की भाषा और साहित्य पढ़ना गद्दारी है। पर उसे इसका भी एहसास था कि अंग्रेजों के रास्ते नौकरी ढूंढना आसान होता है।
हिंदी वालों को उसने अपने कस्बे में चप्पल चटकाते नाकाम घूमते वर्षों देखा था। उसे लगता पुश्तैनी व्यापार के नरक से बचने के लिए अंग्रेजी की वैतरणी पार करना जरूरी है। फिर अंग्रेजी साहित्य का विशाल फलक उसे दृष्टि का विस्तार प्रदान कर रहा था। कभी वह इरादा करता कि शेक्सपियर के मर्चेंट ऑफ वेनिस की तर्ज पर वह एक रचना लिखे। उसे लगता उसके पिता मुद्रा प्रेम में शाइलॉक को पछाड़ देंगे। कभी वह मनी मन रोमियो और जूलियट जैसी प्रेम कहानी रचता, पर आश्चर्य यह कि जूलियट की जगह उसके ख्यालों में वह अनजानी लड़की, अनदेखी लड़की जगह ले लेती जिसके साथ उसका रिश्ता तय हो चुका था और उसने अभी तक उसे देखा नहीं था। अब तक माँ से आगरे वालों का पता उसे चल चुका था। एक दिन गर्ल्स वर्दी की जस्टिस खरीदने के बहाने बाजार से गुजरा और उस गली में मुड़ गया। गली वैसी ही गंदी, संकरी और घिचपिच थी जैसी आगरे की कोई भी गली। पर धर्मशाला तक पहुंचते पहुंचते गंदगी के एहसास की जगह आवेग और आकुलता उसके मन प्राण पर छा गई। मन में बहुत पहले कुछ पंक्तियां गूंज उठी। धर्मशाला से सटे पीले रंग के मकान की छत पर उस वक्त कई पतंगे उड़ रही थी। कवि कल्पना करता रहा, इन लाल पीली हरी पतंगों में कौन सा रंग उसे प्रिय होगा। तभी उसे छत की मुंडेर से लगा निहायत सुंदर एक स्त्री मुख दिखाकर और वह जड़वत उस दिशा में टकटकी लगाकर खड़ा रहा। उस मुख की सुंदरता, सलजता और सौम्यता अप्रतिम थी। बड़ी बड़ी आंखें उसकी तरफ निहार रही थी। यकायक कवि को ध्यान आया कि उसके कुर्ते पर स्याही गिरी है। पुस्तक खरीदने के लिए उसे कुर्ता बदलना जरूरी नहीं लगा था। प्रियाविधि में आने का तब कोई इरादा भी नहीं था। वह वहां से मुड़ लिया। वापस हॉस्टल में आकर उसे शंकाओं ने आ घेरा। पता नहीं वह लड़की उसकी भावी पत्नी थी या उसकी छोटी बहन। कहीं वह घर पहचानने में भूल तो नहीं कर गया। कवि को लगा इतना सुंदर मुख देखकर उसने अच्छा नहीं किया। अगर यह उसकी प्रिया नहीं तो भी यह मुख उस शेष जीवन तड़पाएगा। उसके मन में सिनेमा की तरह यह दृश्य बार बार दोहराया जाता और वह अपनी उत्तेजना से लड़ता। कहाँ तो उसने सोचा था कि विवाह की रात को वह अपनी पत्नी को गांधी जी की आत्मकथा भेंट में देगा और कहेगा, देखो जब अब तक अपना देश स्वाधीन नहीं होता हम दोनों भाई बहन की तरह रहेंगे। कहाँ कल्पना और कामना की कांपती उंगलियों से वह बार बार उस मुख को का स्पर्श कर रहा था। स्मृति के चलचित्र कवि की आंखों में रात भर चलते रहे। शादी के बाद उसे इन्दु को अपने जीवन का चंद्र बिंदु बना लेना बहुत कठिन नहीं लगा, क्योंकि घर की रणभूमि में अगर कहीं युद्ध विराम और प्रेम था तो बस पत्नी के पास। यह वही लड़की थी जिसका चेहरा उसने उस दिन अकस्मात देख लिया था। ताज्जुब यह है कि घर की समस्त सामान्यता के बीच इन्दु का सौंदर्य दिन पर दिन निखर रहा था।
विवाह के इन पांच सालों में जीवन में ना जाने कितना कुछ गठित हो गया। संतोष था तो सिर्फ दो बातों का। कवि मोहन ने पढ़ाई पर अपना पूरा काबू रखा और हमेशा प्रथम श्रेणी और विशेष योग्यता सूची में स्थान पाया। इसका महत्व इसलिए और भी अधिक था क्योंकि उसके पास कभी पर्याप्त पुस्तकें खरीदने लायक साधन भी नहीं होते थे। कई बार वह अपने गुरुओं से पुस्तकें लेकर अध्याय के अध्याय अपने सुलेख में उतार डालता। इससे उसका सुलेख बेहद सधा हुआ हो गया और स्मरण शक्ति बढ़ती गई। एक बार पढ़ी सामग्री उसे कंठस्थ हो जाती। यही हाल कविताओं और कहानियों का था। इसलिए जब वह अपनी रचना लिखता था उसे विश्वास नहीं होता था कि वह उसकी मौलिक अछूती रचना है अथवा स्मृति और प्रभाव के मेल से बनी परछाई। यही वजह थी कि लिखने से ज़्यादा उसका मन पढ़ने में रम जाता। पढ़ते समय उसे देश, काल, समय, समस्या सब भूल जाती। इसलिए किताबों को वह अपना शरण स्थल मानता और हर किताब की अपनी अद्भुत छटा और सुरभि थी जिसका नशा बढ़ता ही जाता।